नमस्कार साथियों, law order and civil rights YouTube channel में आपका स्वागत है। साथियों, पीएचडी करने वाले के लिए एक बहुत अच्छी खुशखबरी है। साथियों, यहाँ पर छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय यानी कि कानपुर में स्थित है ये, और यहाँ पर बहुत ही जल्दी 40 विषयों से पीएचडी कराने का नोटिफिकेशन जारी होने वाला है। यानी कि जनवरी के तीसरे सप्ताह में पीएचडी के लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित किए जा सकते हैं। आज कुलपति ने बुलाई है समिति की बैठक और फाइनल होंगे पीएचडी के विषय। यहाँ पर देखिए, सीएसजेएमयू में अब 40 विषयों से पीएचडी होने वाली है। इसके लिए आज जो एग्जीक्यूटिव कमेटी की बैठक है उसको बुलाई है और 40 विषय, पहले 30 विषय पर पीएचडी हुआ करता था, लेकिन कुछ विषय जैसे योगा को भी जोड़ा जाना है और इस तरह से 10 विषय और बढ़ जाएंगे और 40 विषयों पर पीएचडी होना है और बहुत ही जल्दी इसका नोटिफिकेशन भी जारी होने वाली है। समाचार पढ़ लेते हैं। आज यदि आप देखना चाहते हैं तो अमर उजाला के कानपुर एडिशन ज़रूर देख सकते हैं आप। यहाँ पर देखिए, छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय में इस सत्र से 40 से ज़्यादा विषयों से पीएचडी शुरू होने जा रही है। अभी तक पारंपरिक हिंदी, भूगोल, समाजशास्त्र, दर्शनशास्त्र समेत करीब 30 विषय से ही पीएचडी होती थी। कुछ नए विषय भी जोड़ने पर विचार चल रहा है। इनके नाम सोमवार को तय हो जाएगा, यानी कि आज तय होगा किन विषय पर पीएचडी होना है। इसके अलावा विश्वविद्यालय प्रशासन ने फरवरी तक पीएचडी प्रवेश परीक्षा की प्रक्रिया भी पूरी कराने पर कमर कस ली है। जनवरी के तीसरे सप्ताह में परीक्षा और फरवरी के पहले सप्ताह तक परिणाम जारी करने की तैयारी है। विषय तय करने के लिए कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता ने आज पीएचडी समिति की बैठक बुलाई है। इस समिति में professor Sanjay Swarnakar, professor Nandlal, doctor Arpita Tripathi, doctor Neeta Agarwal व अन्य कुछ सीनियर प्रोफेसर मौजूद हैं। कुलपति ने बताया कि बैठक में विषय के साथ रिसर्च गाइड की सूची भी फाइनल हो जाएगी। उसी के अनुसार परीक्षा और आवेदन की तिथि घोषित कर दी जाएगी। यहाँ पर देखिए, ये इन विषयों पर शामिल करने पर चल रहा है विचार। क्या-क्या विषय हो सकता है जो यहाँ पर लिस्ट दिया हुआ है, ये एक संभावना है। अखबार वालों ने जो उन्होंने सोर्स से पता किया है तो वही जानकारी दिया है, जैसे medicine, pharmacy, law, library and information science, mass communication and journalism, computer science and application, electronic science, forensic sciences, earth sciences, statistics, physical education व इंजीनियरिंग के विषय को जोड़ा जा सकता है। इसमें योगा विषय नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कि योगा विषय की संभावना कम है। ये विश्वविद्यालय को योगा को भी जोड़ा जाना चाहिए। यदि दर्शन शास्त्र यदि दर्शन शास्त्र डिपार्टमेंट होगा तो दर्शन शास्त्र विभाग से आप योगा कर सकते हैं। साथ ही साथ फिजिकल एजुकेशन से भी आप योगा कर सकते हैं। योगा विषय में यदि आप पीएचडी करने की इच्छुक हैं तो दो विभाग आपके लिए बचता है। एक तो मेडिसिन विभाग से भी किया जा सकता है, साथ ही साथ कंप्यूटर साइंस एंड एप्लीकेशन से भी किया जा सकता है और फिजिकल एजुकेशन से भी किया जा सकता है। ये ऑप्शन जो है बनता है। यहाँ पर देखिए जो यूजीसी के गाइडलाइन है, इस गाइडलाइन के हिसाब से Assistant Professor केवल चार स्कॉलर रख सकते हैं। एसोसिएट प्रोफेसर को छः स्कॉलर रखने की पात्रता है और प्रोफेसर को आठ सीट निर्धारित है। अब यहाँ पर देखा जाना जरूरी है कि विश्वविद्यालय के पास यानी कि खुद के डिपार्टमेंट और संबद्ध महाविद्यालय में कितने गाइड उपस्थित कितने गाइड मौजूद हैं और वो गाइड Assistant Professor हैं या एसोसिएट प्रोफेसर हैं या प्रोफेसर हैं, ये भी तय करेगा और उसके हिसाब से जो आ, सीट है यानी कि रिक्त सीट है वो जानकारी प्राप्त हो सकता है। यानी कि आज मीटिंग में दो बातें तय की जानी है। पहली बात तो ये कि किस किस विषय पर पीएचडी कराया जाना है और यदि उस विषय पर पीएचडी कराया जाना है तो उसके गाइड कितने हैं, प्रत्येक विषय के गाइड कितने हैं और उस गाइड जो सुपरवाइजर भी कहते हैं गाइड को, तो उनके पास में रिक्त सीट कितना है और उसके आधार पर ही सीट का निर्धारण होगा, तय होगा, संख्या जाना जा सकता है। जो दस विषय के लिए दस विषय के लिए जो हमने नाम बताया है, यदि वो नए प्रारंभ होता है पीएचडी वहाँ पर उस विभाग का, तो प्रोफेसर को आठ सीट मिल जाएगा तो अस्सी सीट हो जाएगा। यदि एसएस प्रोफेसर दस दस भी होंगे तो आपका जो है कम से कम जो है साठ हो जाएगा और Assistant Professor यदि बीस पच्चीस होंगे इसमें जो है तो वो चार चार हो जाएगा तो सौ हो जाएगा। तो ये दस विभाग में ही जो है डेढ़ सौ दो सौ सीट हो जाता है और तीस विभाग में मान लीजिए दस दस सीट भी करते हैं तो तीन सौ हो जाता है, यानी कि चार सौ से पाँच सौ सीट रिक्त है यहाँ पर और इसका नोटिफिकेशन बहुत ही जल्द होने वाली है। आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है।